बच्चों, आज हम बात पढ़ाई की नहीं कर रहे हैं, लेकिन उससे भी कुछ ख़ास कर रहे हैं, क्योंकि जिस तरह की कंडीशन हमारे यहाँ पर चली हुई है, हमारे भारत में चल रही है, उस कंडीशन में जीना इतना मुश्किल हो गया है लोगों के कि एक तरफ दवाई, एक तरफ घर से बाहर नहीं निकलना, एक तरफ मास्क लगाना, हाथों को धोना, जिन चीज़ों के हम आदी नहीं थे वो सारी चीज़ें हमें फॉलो करनी पड़ रही हैं। और उसके अलावा हमारे पास और कोई चारा भी नहीं है। अगर हमें बचना है और अगर हमें दवाइयों से दूर रहना है, अगर हमें बीमारी से दूर रहना है, तो हमें ये सब प्रिकॉशंस लेने ही पड़ेंगे। लेकिन उससे भी ज़्यादा एक ख़ास है जो हमारे बड़े होते हैं, अगर वो बीमार होते हैं, नेचुरली जैसे बड़े होते चले जाते हैं तो कुछ ना कुछ बीमारियाँ हमारे शरीर में आती ही चली जाती हैं, क्योंकि उसका ज़िम्मेदार हमारा एनवायरनमेंट भी है, हमारा खान पान पान भी है। क्योंकि आज की डेट में हम, हमें फूड प्रोसेसिंग कैसा मिल रहा है, कैसा हम खाना खा रहे हैं, बिना खाद का खाना मिलना पॉसिबल नहीं है। चाहे हम कितनी भी हरी सब्जियाँ खाएँ, उन पे पेस्टिसाइड छिड़का जाता है, दवाइयाँ इतनी गंदी गंदी केमिकल छिड़का जाता है कि वो जब हमारे पास आती है, हम बेशक उनको धुल लें, साफ़ कर लें, लेकिन उसका इम्पैक्ट हमारे शरीर पर पड़ता ही है। प्लस हमारे साथ जो फ़ोन रहते हैं, फ़ोन के टावर्स लगे होते हैं, इनकी रेंजेस इतनी ख़राब होती हैं कि वो हमारे शरीर को इम्पैक्ट कर रही हैं। आज की डेट में ऐसी ऐसी बीमारियाँ हो रही हैं हाँ कि बस बीमारियों की तो क्या बात करें। आज जिस बीमारी से सब परेशान हैं वही सबसे बड़ी है। तो आज हम बात करते हैं एक अनोखी दवाई की। दवाई क्या? अनोखी दवाई। कमाल करती हो आप, आपके लिए ही तो हम बच्चों को मना किया, आपके लिए ही तो हम बच्चों को मना किया। बार बार आता है तुमको देखने और डिस्टर्ब करता है, आराम भी नहीं करने देता। अरे इनको देखकर तो मेरी आँखें और दिल को कितना आराम मिलता है। एक बेटा अपनी माँ का ख्याल करते हुए उनसे बच्चों को दूर करता है तो माँ कहती है कि इनकी, इनको देखकर ही तो मेरी आँखों को सुकून आता है, मुझे आराम मिलता है। ऐसा कर मुझे ज़रा नहाना है, मुझे बाथरूम तक ले चल। काफ़ी समय से दादी की तबीयत ख़राब थी, घर पर ही दो नर्स उनकी देखभाल करती थी। डॉक्टरों ने भी अपने हाथ उठा दिए थे और कहा था कि जो भी सेवा करनी है कर लीजिए, दवाई अपना काम नहीं कर रही हैं।
उसने घर में बच्चों को हॉस्टल से बुला लिया। काम के कारण दोनों मियाँ बीवी काम पर चले गए। दोनों बच्चे बार बार अपनी दादी को देखने जाते। दादी ने आँखें खोली तो बच्चे दादी से लिपट गए। दादी, पापा कहते हैं आप बहुत अच्छा खाना बनाती हैं, हमें हॉस्टल का खाना अच्छा नहीं लगता, क्या आप हमारे लिए खाना बनाओगी? नर्स ने बच्चों को डांटा और बाहर जाने को कहा। अचानक से दादी उठी और नर्स पर बरस पड़ी। आप जाओ यहाँ से, मेरे बच्चे बच्चों को डांटने का हक किसने दिया है? खबरदार अगर मेरे बच्चों को डांटने की कोशिश की तो। नर्स हैरान थी। कल तक जो दवाई काम नहीं कर रही थी, आज और आज ये चेंज सब समझ के बाहर था। जैसे नहाने के बाद दादी ने नर्स को खाना बनाने में मदद को कहा। पहले तो मना किया, फिर कुछ सोचकर वह मदद करने लगी। खाना बनने पर बच्चों को बुलाया और रसोई में ही खाने को कहा। दादी ज़मीन पर बैठकर खाएँगे आपके हाथ से, मम्मी तो टेबल पर खाना देती हैं और खिलाती भी नहीं हैं। दादी के चेहरे पर खुशी थी। वह बच्चों के पास बैठकर उन्हें खिलाने लगी। बच्चों ने भी दादी के मुँह से मुँह में निवाले डाले। दादी की आँखों से आँसू बहने लगे। दादी, तुम रो क्यों रही हो? बच्चों ने पूछा। दर्द हो रहा है क्या? मैं आपके पैर दबा दूं? अरे नहीं, ये तो बस तेरे बाप को याद कर आ गए हैं, वो भी ऐसे ही खाता था मेरे हाथ से। पर अब कामयाबी का भूत ऐसा चढ़ा है कि खाना खाने का भी वक्त नहीं उसके पास, न माँ से मिलने का टाइम। दादी, तुम ठीक हो जाओ, हम दोनों आपके साथ ही खाना खाएँगे। और पढ़ने कौन जाएगा? दादी ने पूछा। तेरी माँ रहने देगी क्या तुमको? दादी, अब हम नहीं जाएँगे, यहीं रहकर पढ़ेंगे। दादी ने बच्चों को सीने से लगा लिया। नर्स ने इस इलाज को कभी नहीं पढ़ा था अपने जीवन में। अनोखी दवाई थी ये, अपनों का साथ हिल मिलकर रहने की। दादी ने नर्स से कहा, आज के डॉक्टर और नर्स क्या जाने भारत के लोग सौ साल तक निरोगी कैसे रहते थे। छोटा सा गाँव, सुविधा कोई नहीं, हर घर में गायें, खेत के काम, कुएँ से पानी लाना, मसाले कूटना, अनाज दलना, दही बिलोना, मक्खन निकालना। एक घर में कम से कम बीस से पच्चीस लोगों का खाना बनना बनाना, कपड़े धोना। कोई मिक्सी नहीं थी, ना ही कोई वॉशिंग मशीन थी और ना ही कुकर था।
और आगे मैं बात जोड़ती हूँ कि खाना मिट्टी के बर्तनों में बनता था। फिर भी मिट्टी के बर्तन में भी और चूल्हे पर भी। आज जो हम गैस का खाना खाते हैं, कितना ख़राब तो वो हमारे पेट को गैस का खाना ही कर देता है। गैस पर बनी हुई, गैस पर डायरेक्ट सिकी हुई रोटियाँ हम खाते हैं, उसका इम्पैक्ट क्या हमारी बॉडी पर पड़, पड़ता है, क्या ये हमने कभी सोचा? खैर, आगे बढ़ते हैं। फिर भी जीवन में कोई रोग रोग नहीं, मरते दिन तक चश्मे नहीं, दांत भी सलामत, गन्ना भी चूसते थे। आज तो गन्ने को कौन चूस सकता है। ये सभी केवल परिवार का प्यार मिलने से होता था। नर्स तो यह सुनकर हैरान रह गई और दादी दूसरे दिन ठीक हो गई। आइए बने हम भी ऐसी दवा और ऐसा किसी का रोगी, ऐसे ही किसी रोगी की मदद करें। ये थी एक छोटी सी अनोखी दवा जो हमारे बड़ों के, बड़ों को हमारे साथ से मिलती है। अगर हम अपने बड़ों का ख्याल रखेंगे तो आगे हमारे बच्चे भी हमारा ख्याल रखेंगे। इसी सोच के साथ अपने बड़ों का साथ दीजिए। बेशक आपको काम के लिए बाहर रहना पड़े, शुरू के दिन आप बाहर निकाल सकते हैं जब तक कि आपके बड़े ठीक ठाक से रहते हैं, लेकिन जब आपके बड़ों को आपकी ज़रूरत हो तो आप उनके पास रहें, उनकी हेल्प करें, उनकी देखभाल करें। हल तो बड़ों का चेहरा आपके साथ रहने से ही मुस्कुरा जाएगा। उनकी आधी से ज़्यादा परेशानियाँ तो आपकी मुस्कुराहट मुस्कुराहटें देखकर, आपके बच्चों की मुस्कुराहटें देखकर, उनके साथ खेलकर ही बहुत सारी बीमारियाँ दूर हो जाएंगी। इसी के साथ अपनी बात को ख़त्म करती हूँ। फिर मिलेंगे किसी और टॉपिक पे अपनी पढ़ाई के साथ। वैसे मुझे नेक्स्ट टॉपिक देखना है, अनोमी के बारे में बताना था। ओके, चलो बाय बाय।